यूट्यूब चैनल Finyoedge पे। JP POWER ने Q1 25 का फाइनेंशियल इन्फॉर्मेशन शेयर किया है, जहां पे कंपनी को एक जबरदस्त प्रॉफिट वगैरह हुआ है। कंपनी का share का प्राइस अभी 19.70 पैसे के आसपास चल रहा है। हो सकता है कि ये share यहाँ से तेजी बनाए। JP POWER के share में आप देखेंगे तो कंपनी जो है यहाँ पे एक तेजी की मोड में है JP POWER का share, और यहाँ पे मार्केट कैपिटलाइजेशन जो है कंपनी का 13,474 करोड़ के आसपास है। share का प्राइस आप देख सकते हैं 19.70 पैसे के आसपास जो है JP POWER का share अभी ट्रेड कर रहा है। फिफ्टी का जो लो प्राइस बनाया JP POWER के share ने सिक्स रुपीज का, और जो हाई प्राइस बनाया है ट्वेंटी फोर रुपीज का। स्टॉक पीई की बात करते हैं JP POWER का एट पॉइंट फिफ्टी फोर पैसा है, बुक वैल्यू सिक्सटीन पॉइंट सेवेंटी है, एंड कंपनी का जो बोल सकते हैं कि आर ओ सी जो है फोर्टीन पॉइंट जीरो परसेंट है, R O E twelve point eight percent है। क्यू वन ट्वेंटी फाइव में कंपनी का सेल्स वगैरह इंक्रीज हुआ है, अच्छा खासा प्रॉफिट हुआ है। तो अभी क्या करना चाहिए JP POWER के share में, क्या ये share यहाँ से रिटर्न देगा, टेक्निकली share कैसा है, इस वीडियो के माध्यम से समझेंगे दोस्तों। रिक्वेस्ट करते हैं वीडियो पे पूरा बने रहिए, कहीं पे स्किप मत कीजिए। अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल Finyoedge को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लीजिए। Share Market से जुड़े कंटेंट पाने के लिए सब्सक्राइब आपके लिए फ्री है, हमें बहुत सपोर्ट होता है। स्टॉक की बात है दोस्तों, JP POWER का जो share है यहाँ पे हम लोग वन मंथ का इंफॉर्मेशन थोड़ा देखते हैं। वन मंथ में ये share आप देख सकते हैं जो एक हाई प्राइस बना है 19.88 पैसे का, इसका वन मंथ का हाई प्राइस है। और उसके बाद आप देखते हैं तो share का प्राइस जो यहाँ पे डाउन हुआ है JP POWER का, जहाँ पे 18.57 पैसा, और फिर से जो है share में एक तेजी बना 19.28 पैसा, फिर जो है share यहाँ पे डाउन हुआ है 17.81 पैसा, और उसके बाद share में एक तेजी बना share में। तो देखिए JP POWER का अभी जैसे कि क्यू वन ट्वेंटी फाइव में इसने जो फाइनेंशियल इन्फॉर्मेशन शेयर किया है, तो जिसके चलते share जो यहाँ से थोड़ा बहुत रिटर्न दे सकता है। JP POWER का जो share है आप देख सकते हैं इसका जो बुक वैल्यू है उससे 1.17 टाइम्स में ट्रेड कर रहा है, मतलब एक सही है, share यहाँ से थोड़ा बढ़ना चाहिए, बढ़ सकता है share का प्राइस यहाँ से थोड़ा। कंपनी जो है यहाँ पे देख सकते हैं इसकी जो प्रॉफिट वगैरह है, जो कि JP POWER का जो प्रॉफिट है यहाँ पे पिछले फाइव ईयर से इंक्रीज होता हुआ देखने को मिल रहा है। सी ए जी आर देख सकते हैं थर्टी नाइन पॉइंट एट परसेंट के आसपास है। कंपनी यहाँ पे देख सकते हैं JP POWER, जैसे कि अगर आ, इसका देखते हैं तो डिटेल्स कंपनी का, कंपनी जो है कुछ क्वार्टर से कंपनी का प्रॉफिट वगैरह अच्छा खासा हो रहा है। डिविडेंड कुछ देता नहीं है इन्वेस्टर्स को, इन्वेस्टर्स के लिए कुछ डिविडेंड डिक्लेयर नहीं करता है JP POWER. कंपनी जो है इसका has low return on equity जो कि 4.94% है पिछले थ्री ईयर से। प्रोमोटर्स के जो है यहाँ पे 79.2% स्टेक जो है प्लेस्ड है। तो यहाँ पे ये एक बहुत बड़ा चीज मतलब अपडेट है जहाँ पे प्रोमोटर्स का 79.2% के आसपास का जो स्टेक है प्लेस्ड है। अभी यहाँ पे JP POWER का दोस्तों जो क्यू वन ट्वेंटी फाइव का फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन कंपनी ने शेयर किया है उसका आप देख सकते हैं कंपनी का जो इसमें जो सेल्स है कंपनी का यहाँ पे इंक्रीज होता हुआ देखने को मिल रहा है। 1515 करोड़ से सेल्स इंक्रीज होकर 1555 करोड़ हुआ है। एक्सपेंसेस की बात करते हैं, एक्सपेंसेस यहाँ पे इंक्रीज हुआ है 788 करोड़ से 965 करोड़ हुआ है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट की बात करते हैं, 727 करोड़ से यहाँ पे इंक्रीज होकर 790 करोड़ हुआ है। तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट यहाँ पे एक अच्छा खासा बोल सकते हैं कि इंक्रीज होता हुआ देखने को मिल रहा है jp POWER में। दोस्तों कंपनी का जो अदर इनकम है, अदर इनकम देख सकते हैं jp POWER का, जो कि यहाँ पे अदर इनकम जो है रिड्यूस होता हुआ देखने को मिल रहा है। 46 करोड़ से रिड्यूस होकर 24 करोड़ हुआ है। इंटरेस्ट 109 करोड़ के आसपास, मतलब 109 करोड़ के आसपास इसका इंटरेस्ट है। कंपनी का जो प्रॉफिट बिफोर टैक्स है jp POWER का, जो प्रॉफिट बिफोर टैक्स है दोस्तों 548 करोड़ से जो है इंक्रीज होकर 588 करोड़ हुआ है। नेट प्रॉफिट jp POWER का 589 करोड़ से रिड्यूस होकर 349 करोड़ हुआ। यहाँ पे एक चीज आप अगर देखते हैं तो कंपनी के जो प्रॉफिट मतलब सेल्स कंपनी का jp POWER का इंक्रीज हुआ है, प्रॉफिट बिफोर टैक्स कंपनी का इंक्रीज हुआ है jp POWER का, नेट प्रॉफिट जो है कंपनी की, ये सब हटा के अगर देखते हैं तो नेट प्रॉफिट जो है जो कि यहाँ पर रिड्यूस होता हुआ देखने को मिल रहा है 340 पावर का जो share है, बोलते हैं कि बहुत ज्यादा तो प्राइस नहीं है इसका, अठारह उन्नीस बीस रुपए के आसपास ही share जो यहाँ पे ट्रेड कर रहा है jp POWER का। इसका जो कंपनी का मतलब आ, बोल सकते हैं कि जो कैश फ्लो वगैरह है, एनुअली देखते हैं कैश फ्लो ईयरली, जो कि कैश फ्लो कंपनी का इंक्रीज हो रहा है। ऑपरेटिंग एक्टिविटी से कैश फ्लो देख सकते हैं 1927 करोड़ के आसपास है। एंड ऑपरेटिंग जो माफ कीजिए जो इन्वेस्टिंग एक्टिविटी है उसमें से जो कैश है वो माइनस में देखने को मिल रहा है 991 करोड़। एंड जो फाइनेंसिंग एक्टिविटी है 964 करोड़ के आसपास माइनस में देखने को मिल रहा है। नेट कैश फ्लो जो है यहाँ पे माइनस में है 28 करोड़। तो देखिए अभी यहाँ पे नेट कैश फ्लो कंपनी का माइनस में है। अभी यहाँ पे जो बोल सकते हैं कि दोस्तों जो share होल्डिंग है, share होल्डिंग को लेके थोड़ा यहाँ पे देखते हैं। देखिए प्रोमोटर्स के पास जो है बहुत ज्यादा स्टेक्स नहीं है। प्रोमोटर्स के पास यहाँ पे 24.00% का स्टेक है, प्रोमोटर्स के पास 25% का स्टेक है। और यहाँ पे एफ I देखिए, एफ I ने जो यहाँ पे स्टेक इंक्रीज करके मतलब 6.06% का स्टेक था एफ I के पास। एफ I के पास जो है 6.06% का स्टेक था और एफ I ने जो है स्टेक यहाँ पे इंक्रीज करके 7.59% का स्टेक किया है। डीआईएस के पास 18.46% का स्टेक था, डीआईएस ने स्टेक यहाँ पे रिड्यूस करके 18.18% का स्टेक किया है। पब्लिक के पास 51.47% का स्टेक था, पब्लिक ने यहाँ पर स्टेक रिड्यूस करके 50.21% का स्टेक किया है। तो देखिए यहाँ पे डीआईएस ने स्टेक रिड्यूस किया है, पब्लिक ने स्टेक रिड्यूस किया है और जो एफ I F I ने यहाँ पे स्टेक इंक्रीज कर दिया है। देखिए पावर सेक्टर्स के जो कंपनी है उससे उसको एक बहुत बड़ा बोल सकते हैं कि मार्केट में अपॉर्चुनिटीज है, मार्केट में एक जबरदस्त अपॉर्चुनिटीज है जो आगे चल के ये सब कंपनीज यहाँ पे यूटिलाइज कर सकता है वो अपॉर्चुनिटी जो है मार्केट में। अगर पावर सेक्टर्स के कंपनी जो मार्केट में डिमांड है पावर को लेके वो कंप्लीट कर पाए तो ये सब कंपनीज को बहुत जबरदस्त प्रॉफिट हो सकता है। जिसके चलते अगर आप देखते हैं जो अदानी ग्रुप वगैरह ये सब मतलब यूटिलिटीज इंफ्रा में बहुत ज़्यादा इन्वेस्ट कर रहा है और आगे चल के इन्वेस्टमेंट और ज़्यादा कर सकते हैं ये सब कंपनीज में।
अभी jp power का जो सेल्स है, सेल्स वगैरह यहाँ पे इंक्रीज हो रहा है, जो कि 2.75% कंपनी का सेल्स इंक्रीज हुआ है, जो कि 1754.70 करोड़ के आसपास हुआ है। कंपनी का देखिए नेट प्रॉफिट जो है jp power का, जो कि यहाँ पे देख सकते हैं 81.86% इंक्रीज हुआ है। मतलब शायद से यहाँ पे अगर देखेंगे तो क्वार्टरली जो है, देखिए पिछले क्वार्टर से नेट प्रॉफिट जो है रिड्यूस हुआ है और यहाँ पे जो 81.86% इंक्रीज बताया जा रहा है, तो ईयरली जो कंपनी का थोड़ा बहुत यहाँ पे बोल सकते हैं प्रॉफिट वगैरह अच्छा खासा हुआ है। नेट प्रॉफिट जो कि 348.54 करोड़ के आसपास हुआ है। एंड यहाँ पे देखेंगे तो मतलब इसके पहले जो इसका प्रॉफिट था ईयरली, जो कि, अ, मतलब, अ, इसके एक साल पहले इसी क्वार्टर का, जो कि आप देख सकते हैं 191.65 करोड़ था। तो यहाँ पे दोस्तों जो ईयरली कंपनी का नेट प्रॉफिट है 81.86% इंक्रीज हुआ है, 191.65 करोड़ से इंक्रीज होके 348.54 करोड़ हुआ है। कंपनी का जो सेल्स है, सेल्स यहाँ पे इंक्रीज हुआ है 174.70 करोड़ के आसपास कंपनी का सेल्स वगैरह हुआ है। अभी यहाँ पे आप देख सकते हैं क्वार्टर का मतलब कंपनी का जो सेल्स इंक्रीज हुआ है, जो कि इस एक साल पहले इसी क्वार्टर का कंपनी का सेल्स देखते हैं 1707.82 करोड़ था, उससे इंक्रीज होकर कंपनी का सेल्स 2.75% इंक्रीज हुआ है। ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा जो यहाँ पे एक, आ, सेल्स इंक्रीज हुआ है। तो यहाँ पे two percent, two point seventy five percent के आसपास जो कंपनी का सेल्स इंक्रीज होके 1754.70 करोड़ फोर, आ, सेवेंटी करोड़ के आसपास हुआ है, 1754.70 करोड़ के आसपास हुआ है। तो अभी दोस्तों यहाँ पे jp power का share जैसे कि 19 रुपीज के आसपास चल रहा है, तो अगर देखते तो टेक्निकली भी अगर समझते हैं तो ये share जो है यहाँ से थोड़ा तेजी बना सकते हैं jp power का share. बहुत ज़्यादा ही टारगेट प्राइस फिलहाल jp power के share में नहीं रखना चाहिए ऐसा हमें लगता है। आपको कैसा लगता है दोस्तों jp power के share, जरूर आप हमें कमेंट करके बताइए। उम्मीद है जो भी इंफॉर्मेशन दिया है अच्छा लगा रहेगा। अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक एंड share जरूर कीजिए। अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल Finyoedge को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर।